यहां मेरे प्यारे साथियों शुप्रभाथ आप सभी कैसे हैं उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगी प्यारे बच्चो जैसा कि आज इसकल पौफी का गेम बहुत चल रहा है मोबाइल में अक्सर बच्चे पफ गेम बड़ा प्यारा दुलारा पीता के पास समय नहीं कि अपनी पत्नी को समय दे सकें उसके साथ बैड के उसका सुख दुख पूँ सकें हाल चाल जान सकें क्योंकि उस अपने कारियों में बिजी रहते थे और बेटा जब देखो पवजी गेम खेलता हुआ मोबाइल में बिजी म अकेली डिप्रिशन का सिगार हो गई एक दिन माने अपने पती को फोन किया कि मैं इस दुनिया से तंग आच चुकी हूं ना तुम्हारे पास मेरे लिए समय ना बेटे का पास मेरे लिए समय यह अकेला पर अब उससे बर्दास नहीं होता है मैं इस दुनिया को छोड़कर जा रही हूं पती घब आ गया ऑफिस में था तुरंट कैसे आ सकता था उसने अपने बेटे को फोन किया अब क्योंकि बेटा बारा साल का था नाबालिक था मोबाइल में गेम खेलने में बीजी था उसने देखा पापा का फोन आ रहा है उसने काड़ दिया तीन बार पापा न आई मा ने देखा बेटा मोबाइल में गेम खेल रहा है उसको प्यार किया चूमा चाटा उससे बात करना चाहाँ बहुत मैं डिस्टर मत करो अभी में खेल रहा हूं था मा चली गई और उपर के कमरी में जा करके उसने पंखे में साड़ी का फंदा बनाया उसमें लटक पापा बार बार फोन कर रहे हैं कि अपनी मम्मी को रोको वो डिप्रिशन का सिकार है कहीं कुछ गलत न कर बैटें जाकर परोसियों बताओ कि मम्मी ने ऐसा कहा है जिसे मम्मी को बचाया जा सके लेकिन बच्चा तो मोबाइल में मस्त वो क्यों जान दे पिता जबाए प्रली थी और हम बच्चे को भी कुछ नहीं कह सकते थी क्योंकि बच्चा 12 साल कहता और मोबाइल में गेम खेल रहा था अब बताओ दोशी कौन है क्या वो बच्चा क्या वो माता-पीता जो अपने बच्चों को मॉबाइल लेकर देते हैं अगर आप मोबाइल लेकर देते तो उसमें क्यों डलवाते हैं क्यों बच्चों को भीगड़ने का उसर देते हैं फिर कहते हैं मेरा बच्चा विगड़ गया वो रातो दिन मुबाइल खेलता है तो कहीं हद तक हमारी अभिवावक हमारी माता-पिता भी दोशी होते हैं मोबाइल बहुत अच्छी चीज है जब हम उसका सद्धिवयोग करते हैं लेकिन किसी भी चीज की अती बहुत बुरी होती हे요 कहते हैं अति का भला ना बरसна अति की भली ना दूप अति का भला ना बोलना अतिकी भली ना चुप जहां हम रातो दिन मोबाईल में ही लगे रहते हैं तो क्या होता है यह हमारे दिमाग को कमजोर करती है हमारी आखों को कमजोर करती है और जो इंपॉर्टेंट कॉल होते हैं क्योंकि हम तो खेल पर भी ध्यान नहीं देते हैं तो मेरे लाडलों मेरे प्यारों आज की कहानी अभी भावकों के लिए भी है मेरे बच्चों के लिए भी है मेरे साथियों के लिए भी है पूरे समाज के लिए है आपकी आज की कहानी कैसी लगी आप लोग कमंड बॉक्स में लिखके बताएंगे सबको टाटा बाए बाए हम लोग फिर में